बाल्यकाल से ही राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के साथ जुड़े, छात्र राजनीति में आए तो वहां भी अपना लोहा मनवाया। पिता जिन्होंने एक आंदोलन से जुड़ी जनसंघ नाम की पार्टी से देश में राजनीति में और सामाजिक जीवन में कदम रखा, आंदोलन जो एक निशान, एक प्रधान और एक संविधान के सिद्धांत पर चलने वाली पार्टी जनसंघ से उसकी शुरुआत हुई। उनके सुपुत्र जो सोशल इंजीनियरिंग से जुड़े घर के परिवार के संस्कारों के माध्यम से और एक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के बड़ी जो सामाजिक संस्था है उसके कई आयामों में उन्होंने अपनी न सिर्फ सेवाएं दी बल्कि नंबर वन रहने की भी कोशिश की। नंबर वन वो रहे देश की सबसे बड़ी पंचायत में भी, जहां उन्होंने 600 से ज्यादा प्रश्न पूछे और नंबर वन है उनका मूलांक भी। और ऐसे ही नंबर वन नेता mandsour लोकसभा सांसद sudhir gupta जी आज हमारे बीच है। स्वागत है सुधीर जी आपका।
नमस्कार।
और सुधीर जी से बात करेंगे, जानेंगे अपने सांसद को mandsour लोकसभा क्षेत्र में क्या बड़ी चुनौतियां वो देखते हैं, इन सभी प्रश्नों पर बातचीत होगी। लेकिन शुरुआत करेंगे एक ऐसे प्रश्न से जो उनके विरोधियों के मन में ज्यादा उठते हैं। 2014, 2019 और 2024, ये तीन लोकसभा चुनाव सिलसिलेवार तरीके से न सिर्फ आपने जीते बल्कि आपके सबसे जो प्रमुख प्रतिद्वंदी कांग्रेस पार्टी बड़े अंतर से आपने हराया और तीन बार लगातार एक ही जगह से सांसद होना, एंटी इनकम्बेंसी जैसे शब्दों को आपने पीछे छोड़ दिया। कैसे देखते हैं, कैसे संभव हुआ ये?
नहीं, देखिए, जो परिवार के संस्कार थे और जो संगठन का दिशा बोध था, अपनी बात कहने के बजाय लोगों के मन के भाव को समझना और जो लोग चाहते हैं वो कहें उसके पहले उसको करने की कोशिश करना। तो हमने अपने संसदीय क्षेत्र को पहचाना, वहाँ के जनमानस के मन को पहचाना और वो जो आज़ादी के बाद उनके जो मनों के सपने थे उसको दूर करने के लिए प्रतिज्ञाबद्ध रूप से कार्य किया। परिणाम सामने आया, एक पिछड़ा हुआ संसदीय क्षेत्र एक विकसित भारत के मैप पर आकर खड़ा हुआ है और इसीलिए परिणाम हर क्षेत्र में नज़र आते हैं और विकास की कहानी हर क्षेत्र में कही जाती है, सुनी जाती है। और जनता ने मुझे भी एक ऐसे चेहरे के रूप में स्वीकार किया जो उनके मन के सपने को पूरा करने के लिए लगातार लगातार श्रम करता है।
आप श्रम की बात करते हैं तो श्रम से मुझे श्रमिक, मजदूर और किसान ध्यान आते हैं। mandsour लोकसभा क्षेत्र में जो ज़्यादातर किसान हैं या तो अफीम की खेती में या फिर लहसुन की खेती में वो कार्यरत हैं और दोनों ही खेती उनके लिए आज चुनौती का एक बड़ा कारण भी बनी हुई है। उसके दो कारण, एक तो एक चाइनीज़ लहसुन नाम की एक बड़ी समस्या उन किसानों के लिए जो लहसुन की खेती कर रहे हैं, और अफीम की खेती करने वाले किसानों की सुधीर जी मांग यह है कि वो चीरा लगाकर अफीम बेचना चाहते हैं। इन दोनों विषयों को आप कैसे देखते हैं?
नहीं, दो चीज़ें इसमें। सबसे पहले तो जो मेरा संसदीय क्षेत्र का किसान है वो देश में एकमात्र ऐसा क्षेत्र है जहां 120 टाइप की फसलें पैदा होती है। अफीम लहसुन के साथ साथ वो संतरा भी पैदा करता है तो वो पान भी पैदा करता है, वो अशगंध जैसी औषधियाँ भी पैदा करता है तो वो सोयाबीन भी पैदा करता है। वो गेहूं का बड़ा उत्पादक है तो वह अपने क्षेत्र में 120-25 टाइप की फसलों को पैदा करके दुनिया में अपना एक बड़ा नाम बनाकर खड़ा है। और इसीलिए हर क्षेत्र को हमने चुनौती के रूप में आगे बढ़ाना था। तो संतरे का बड़ा हम निर्यातक हैं, श्रीलंका, बांग्लादेश तक भी भारत के संतरे मेरे संसदीय क्षेत्र से जाते रहते हैं। अब जहाँ तक प्रश्न अफीम और लहसुन का है, पर मूल प्रश्न था कि खेतों में पानी का, और इसीलिए हमने पहले इन फसलों को आगे बढ़े इसके पहले पानी का प्रबंधन करना, तो हम एक बड़ी सफलता पर आ पाए कि चंबल का पानी लोगों के खेतों तक कैसे पहुँचे, इसके लिए बड़ा प्रयास हुआ। शिवराज सिंह चौहान जी की महती योजना के साथ हम जनप्रतिनिधियों ने योगदान दिया। मैं मध्य प्रदेश सरकार में राज्य योजना आयोग का सदस्य था, तभी से हमारा मूल था कि पानी को लेकर आना, और उसमें बड़ी सफलता ये है कि आने वाले तीन सालों में mandsour संसदीय क्षेत्र देश के मैप पर होगा, जब हर खेत में पानी हम नदियों के माध्यम से, सिंचाई के साधनों के माध्यम से पहुंचा पाने में सफल होंगे। अफीम चूंकि एक ऐसा मुद्दा था जो लगातार लगातार कांग्रेस उससे नफरत ही कर रही थी और देश को ही नफरत का पाठ पढ़ा रही थी, और धीरे धीरे होते होते हमारे क्षेत्र में कुल तेरह हज़ार पाँच सौ अफीम के पट्टे बच गए थे। और लाइसेंसिंग प्रणाली पर हम खेती करते हैं, अवैध खेती नहीं होती है, और इसीलिए देश और दुनिया में हम जाने जाते हैं कि सरकार द्वारा दिए गए लाइसेंस के आधार पर हम लोग अफीम उत्पादन करते रहे हैं। पॉपी सीड्स उसका बाय प्रोडक्ट है, पॉपी हस्क डोड़ा चूरा जो हल्के नशे के लिए इस्तेमाल होता था, लेकिन सरकारें उसको लाइसेंस के द्वारा ही दुकानों पर बेचा करती थी और ऑर्गेनिक नशे के रूप में वो प्रसिद्ध भी रहा है। लेकिन उसके प्लस माइनस को देखने के बाद हमने भारत सरकार के समक्ष विषय रखा कि आज हम दुनिया के देशों पर डिपेंड करते हैं, पॉपी सीड्स को हम टर्की से, चाइना से इंपोर्ट करते हैं, कोडीन जो कोडीन सहित हमारे पास जो एल्कोलाइट्स हैं, 24 टाइप ऑफ एल्कोलाइट्स, जिस पर हम दुनिया के बाज़ारों पर डिपेंड हो गए और हमने बड़ी संख्या में कोडीन को इंपोर्ट करने का मन बना लिया। तब हमने सरकार से प्रति प्रश्न किया कि आखिरकार मेरा किसान खड़ा है और आप दुनिया के बाज़ारों से क्यों ले रहे हो। आज मैं आपके स्टूडियो में बैठकर गर्व से कह सकता हूँ कि भारत में अब एक लाख पंद्रह हज़ार लाइसेंसी किसान हैं और मुझे भारत सरकार पर भरोसा है आने वाले दो तीन वर्षों में यह संख्या और तेज़ी से बढ़ने वाली है और हमारी जो डिपेंडेंसी थी दुनिया के बाज़ारों पर, धीरे धीरे हम आत्मनिर्भर भारत की तरफ आगे बढ़ा रहे हैं, क्योंकि ये मेडिसिनल प्लांट है और इसको मेडिसिनल प्लांट के रूप में स्वीकार करना ये एक सच्चाई थी। दूसरा आपने प्रश्न किया था कि लैंसिंग वाली यानी चीरा लगाकर अफीम, तो मैं एक बात बहुत अच्छे से जानता हूँ।
कि हमें अफीम दुनिया के बाज़ारों में प्रतिस्पर्धी भाव से ही लेना थे। हमने लाइसेंसिंग वाली अफीम को जितना हम करवा सकते थे, तेरह हज़ार से बढ़ाते बढ़ाते हम साठ सत्तर हज़ार तक अफीम पट्टों पर गए हैं। इस बार भी हमारा प्रयास है कि वो पट्टे वापस जो कम हुए हैं वो फिर से बढ़ जाएं। हमारा प्रयास उसमें लगातार है। लेकिन हम एक बात जानते हैं कि जहां हमने सीपीएस पद्धति दिलवाया है वहां किसान दस हज़ार रुपये का गेहूं उत्पादन करता था, आज एक लाख बीस हज़ार रुपये का क्विंटल पोस्ता दाना और लगभग एक लाख एक क्विंटल चालीस किलो पोस्ता हो जाता है, वो पैदा कर रहा है किसान, तो किसान प्रसन्न है। दूसरा विषय गार्लिक को लेकर है। हम देश में सबसे बड़े उत्पादक हैं और हमने लगातार लगातार मोदी जी के कार्य की प्रशंसा की है, क्योंकि थ्री बिलियन डॉलर 2013 में हमारा इम्पोर्ट एक्सपोर्ट होता था, आज तीस बिलियन डॉलर है। दुनिया के ग्यारह देश तो हमारी अफीम को ताकत से ले रहे हैं, क्योंकि हमने बताया है कि चाइनीज लहसुन में लेड और मेटल का कंटेंट मिलाया जाता है, लोग कैंसर से मारे जाएंगे, और दुनिया ने हमारी बात को स्वीकार किया है। भारत में अगर अवैध तरीके से तस्करी से और गार्लिक आ रहा है तो हमने हमारे संसदीय क्षेत्र में तो उसको बिल्कुल प्रतिबंध की श्रेणी में रखा है, और देश से भी हम अपील करते हैं कि ऐसी अमानक, क्योंकि भारत सरकार ने, मोदी जी ने, विशेष रूप से एफएसएसआई ने 2014 में और 2019 में अपने नोटिफिकेशन जारी किए हैं। ये एक चाइनीज़ लहसुन स्वास्थ्य के लिए अनुकूल नहीं है, इसलिए एक तरह से वो प्रतिबंधित श्रेणी में है, और अगर कोई बेचता हुआ पाया गया तो उस पर खाद्य विभाग अपना प्रकरण दर्ज कर सकता है। तो हम तो हमारा प्रयास है कि हम भारतीय अफीम और भारतीय लहसुन लोगों को खूब खिलाएं, अफीम का मेडिसिनल यूज़ करें, उसका पोस्ता दाना खाएं, और गार्लिक तो स्वास्थ्यवर्धक है ही।
जी। लाइसेंसिंग की बात हुई सांसद जी, तो अफीम के जो लाइसेंस और उसके जो नियमों की सख्ती है, कई बार किसानों के लिए परेशानी बन जाती है। वो कहते हैं कई बार पक्षी या कोई ऐसे जो प्रवासी पक्षी आते हैं वो अफीम की कुछ खेती को नष्ट करते हैं, और जो लाइसेंसिंग प्रणाली है उसमें कोई तय मानक देना होता है सरकार को जब अफीम का किसान बेचता है, तो ऐसी परिस्थिति में किसानों के लिए एक बड़ी चिंता का कारण बनता है। क्या इसमें हम थोड़ी ढिलाई देखेंगे आने वाले वक्त?
नहीं, ये ये लगातार प्रयास करने का ही परिणाम है कि हम एक लाख पंद्रह हज़ार लाइसेंस तक पहुँचे हैं। चोरी एक विषय है।
जी।
अगर अफीम की चोरी हुई या पक्षियों द्वारा ही नुकसान किया गया तो पट्टा देते समय ही ये सबके ध्यान में रहता है कि हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम पक्षियों से इसको बचाएं, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि हम चोरों से इसको बचाएं।
जी।
उसके बावजूद भी अगर चोरी हो जाता है तो उसकी प्रक्रिया है, प्रणाली, और मैंने भी कई किसान भाइयों को कहा है कि वो अपील लगाएं और अमला उसका सुनवाई करेगा, और अभी ये लाइसेंसिंग प्रक्रिया में आप पार्ट भी बन सकते हो, चूँकि आपको सिद्ध करना पड़ेगा कि चोरी हुई है और पुलिस जांच वेरिफिकेशन सारे अगर पूर्ण कर लिए हैं तो आप अपील में जा सकते हैं। और ऐसे लोग भी जो नारकोटिक्स में फंस जाते थे, अवैध अफीम का व्यापार करने में फंस जाते थे, लेकिन कोर्टें उन्हें सज़ा नहीं देती थी। हमने हज़ारों की संख्या में उन किसानों को भी लाइसेंसिंग प्रक्रिया का अंग बनाया है। हमारा यही कहना था कि अगर आपने चोरी नहीं की है और प्रूव नहीं हुए हैं तो आप लाइसेंसिंग प्रक्रिया का पार्ट बन सकते हो। इसलिए बहुत सारी अनुकूलताएं आई है। आ, ये तो लंबा विषय हो जाएगा आ, क्योंकि मैंने इसके लगभग 40 से अधिक मुद्दों पर काम किया है और किसान सहमत हैं।
जी जी। ठीक है। दर्शकों के लिए बता दूं कि जो दर्शक हमारे नहीं जानते हैं, अफीम की खेती चूँकि मेडिकल क्षेत्र में अफीम बहुत कारगर एक औषधि के रूप में इस्तेमाल होती है और इसके लाइसेंस जारी होते हैं, उसमें आपको आपको तय वज़न के हिसाब से, अपने आपकी खेत के हिसाब से आपको फसल सरकार को बेचनी होती है और कई बार इसकी अवैध तरीके से सप्लाई या अवैध तरीके से इसका ख़रीदना बेचना होता है, उसके उसे रोकने के लिए लाइसेंसिंग प्रणाली को इतना सख्त रखा जाता है। हालांकि इसमें कुछ एक, जैसा कि सांसद जी ने बताया कि कुछ एक जो ढिलाई है एक तरह से किसानों को दी जाती है और उनकी मदद के लिए भी प्रशासन वहाँ पर हमेशा तत्पर रहता है। बहरहाल बातचीत को आगे बढ़ाएंगे। सांसद जी, mandsour लोकसभा क्षेत्र में जब उद्योगों की बात होती है तो विपक्ष अक्सर ये बात कहता है कि ये जो mandsour क्षेत्र है बहुत सारी चीज़ें इसमें अच्छी हो रही हैं, लेकिन बड़े उद्योगों की हम कमी महसूस करते हैं, खासकर विपक्ष का ये आरोप रहता है।
देखिए, विपक्ष के पास लगाने के लिए कुछ है नहीं। 1947 आज़ादी के बाद से लगभग उनको 60-65 साल काम करने का मौका मिला। अभी तो लगातार 14 के पहले 10 साल तक वही थे। राज्यों में भी केंद्र में भी उन्हें बहुत मौका मिला है। मुझे नहीं पता कि एक आध उद्योग वो खुलवा पाए होंगे। एक सीमेंट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का इंडस्ट्री था, वो उन्हीं के काम के दौरान में बंद भी हो गया था। तो किस किस बेस पर वो बात करते हैं? क्योंकि बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर की तैयारी नहीं थी। रेलवे की पटरियां ब्रिटिश इंडिया ने बिछाई, पूरे कांग्रेस का दौर निकल गया, एक इंच पटरी बढ़ा नहीं पाए। हमने आज दोहरीकरण कराया है, इलेक्ट्रिफिकेशन करवाया है, अंडरब्रिज ओवरब्रिज 60 से अधिक बनवाए हैं, रेलवे के नए 4 रूट खोलने के लिए हमारी कवायद जारी है, काम भी चालू हो गया नीमच बड़ी सादड़ी में, बाकी सर्वे फाइनल स्टेज पर हैं, फाइनल लोकेशन सर्वे हो रहे हैं। रेलवे अपने आधुनिक दौर में मेरे संसदीय क्षेत्र में गुजर रहा है। रोड नेटवर्क की बात करें तो हमने हज़ारों किलोमीटर रोड नेटवर्क को आगे बढ़ाया है। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे जो दुनिया का सबसे बड़ा रोड नेटवर्क बना है वो मेरे क्षेत्र से होकर गुजर रहा है। और जहाँ तक इंडस्ट्री का प्रश्न है, एक नया सीमेंट कारखाना आ गया है क्षेत्र में, एक कपड़े की नई यूनिटें क्षेत्र में प्रारंभ हो रही है, बायोटेक्नोलॉजी पार्क क्षेत्र में विकसित हो रहे हैं, इलेक्ट्रिक प्रोडक्शन के लिए कई कई मेगावाट की यूनिटें क्षेत्र में अपना कार्य कर रही है।
जी।
तो ये कांग्रेस कभी देख नहीं पाएगी क्योंकि उनका नज़रिया सिर्फ कहने भर तक रहता है।
जी।
और विपक्ष का एक खूबसूरत है, लोकतंत्र की खूबसूरती का ये आलम भी है कि विपक्ष आरोप लगाए और सत्ता पक्ष उसका न सिर्फ जवाब दे बल्कि उसको काम को करके धरातल पर उतार करके दिखाए। जब बात होती है उद्योगों की, पर्यटन की, तो क्षेत्र में एक और बड़ा मौका रोजगार सृजन के लिए धार्मिक पर्यटन का है। हमारे पास mandsour में पशुपतिनाथ महादेव का एक बहुत बड़ा मंदिर है। जैसा कि हमने सांसद जी महाकाल लोक देखा, क्या आने वाले समय में पशुपतिनाथ लोक जैसी कोई हम परिकल्पना देख पाएंगे?
नहीं, इसमें दो चीज़ें, पूरा संसदीय क्षेत्र मेरे फोकस में है और भारत सरकार की जो मॉनिटरिंग एजेंसीज है उसमें मैं mandsour, नीमच और रतलाम तीनों ज़िलों को और ही फोकस लेकर चल रहा हूँ।
जी।
तो पर्यटन एक संभावना थी और इसीलिए मैंने लगातार लगातार इस प्रश्न को रेज किया। सफलता स्वदेश दर्शन सर्किट में मेरा संसदीय क्षेत्र आया है, एक। सफलता बुद्धिस्ट सर्किट में मेरा संसदीय क्षेत्र आया, दो। चंबल को हमने मुख्य बिंदु पर लिया और चंबल आज वैश्विक मैप पर है। 50 करोड़ से अधिक की भारत सरकार ने राशि खर्च की और वहाँ पर हिंगलाज रिसोर्ट का निर्माण हुआ है। लोग अब वहाँ क्रूज, स्कूटर इसके माध्यम से और पानी के साथ अपनी संपर्क बढ़ाते हैं और वो तो 100% फुल रहता, बुक रहता है। हमने अफ्रीकन चीतों के आने का मार्ग प्रशस्त किया और आज कूनो के बाद दूसरा सबसे बड़ा स्थान चीतों का मेरा संसदीय क्षेत्र सज धज कर तैयार है पर्यटकों के आने की बहुत। और जहाँ तक धार्मिक पर्यटन का सवाल है, हमने धार्मिक पर्यटन को बुद्धिस्ट सर्किट के साथ भगवान पशुपतिनाथ, भादवा माता, दूधाखेड़ी माता जी ऐसे पॉइंट भी लिए हैं। तो जावरा से और भानपुरा हम नदी संपर्क के माध्यम से आगे बढ़ें, ऐसा प्रयास भी हम प्रारंभ कर रहे हैं। तो मैं समझता हूं कि संसदीय क्षेत्र की आठों विधानसभाओं में पर्यटन की जो छुपी हुई संभावनाएं हैं उसको हम आगे बढ़ा रहे हैं। साथ ही हमने मध्य प्रदेश सरकार को स्पष्ट रूप से ये भी कहा है कि आपके पास खजुराहो एक मार्ग है, दूसरा मार्ग उदयपुर से पुष्कर जाने के बजाय उदयपुर से mandsour संसदीय क्षेत्र है, उसको मध्य प्रदेश सरकार ने बहुत अच्छे से डिजाइन किया है, भारत सरकार ने उस पर पूरा ध्यान फोकस किया है और मैं लगातार लगातार एक सक्रिय भूमिका में मध्य प्रदेश के पर्यटन को mandsour संसदीय क्षेत्र की तरफ डाइवर्ट करने में अपना ध्यान लगाए हुए हूँ।
जी। पर्यटन की बात चलिए सांसद जी, तो इस वक्त जब हम आप पर बात कर रहे हैं, सागर में एक कार्यक्रम चल रहा है, रीजनल कॉन्क्लेव इंडस्ट्री कॉन्क्लेव है, जो रोजगार के सृजन के लिए प्रदेश में निवेश को बढ़ावा देने के उद्देश्य से राज्य की सरकार करे और बहुत ये अपेक्षा से अधिक परिणाम भी दे रहा है। mandsour में आने वाले समय में क्या हम इस तरह का कोई कार्यक्रम देखेंगे? और रीजनल इंडस्ट्री, जैसा कि उसके नाम से विदित है कि mandsour क्षेत्र में कोई बड़ी इंडस्ट्री लगाए जाने के लिए, जिससे आने वाले समय में mandsour की पहचान बढ़े। और चूंकि आप जिस डेमोग्राफी में हैं, आपके चारों तरफ बीजेपी शासित राज्य हैं, एक तरफ राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र में आपकी गठबंधन की सरकार है और इधर छत्तीसगढ़ में भी आपकी सरकार है, डेस्टिनेशन वेडिंग जैसी राजस्थान में एक बहुत लंबा समय डेस्टिनेशन वेडिंग हमने देखा और अभी भी वहाँ के पैलेसेस में बड़ी-बड़ी शादियाँ होती हैं। mandsour में इस तरह की संभावनाएं आप देखते हैं?
नहीं, देखिए, इसमें बहुत गुंजाइश है। पर्यटन को हमने एग्रीकल्चर, पर्यटन को हमने नदी, ये एक उद्योग के रूप में ही है, क्योंकि होटलिंग बिजनेस बढ़ेगा, लोगों के आने जाने का क्रम बढ़ेगा। प्रत्यक्ष इंडस्ट्री को देखें तो इथेनॉल प्लांट से लेकर क्लाथ तक और सीमेंट से लेकर और हम प्रोसेसिंग हाउस के निर्माणों तक इसको क्रमबद्ध तरीके से आगे ले रहे हैं और इन दस सालों में इसके परिणाम सुखद रूप से नज़र भी आए हैं और लोगों के मन में भविष्य को लेकर आशा है। लेकिन मैं जहाँ तक सरकार की पॉलिसी का प्रश्न है, सरकार अब अपने उद्योग नहीं चलाना चाहती है और इसीलिए व्यक्तियों ने अपनी भागीदारी को बढ़ाना है और mandsour संसदीय क्षेत्र में अब व्यक्ति अपनी भागीदारी बढ़ा रहे हैं। ये मैं जितने कारखानों का लगभग सौ के आसपास छोटे बड़े यूनिट हैं जो लोग लगा रहे हैं, इसमें बड़ी संख्या में लोगों को जॉब क्रिएट हुआ है। ये व्यक्ति अपने साहस के आधार पर उद्योग लगाएगा तो हम सब उनके साथ खड़े हैं और लोगों के मन में आशाएं भी है।
जी।
हमारे इंडस्ट्रियल एरिया डेवलप हो रहे हैं, चाहे वो नीमच का हो, चाहे वो mandsour का हो, चाहे वो अन्य छोटे स्थानों पर हो, हम औद्योगिक क्षेत्रों के विस्तार के लिए भी लगातार काम कर रहे हैं।
जी, आपकी क्षेत्र के प्रति जवाबदेही है सांसद जी, इसलिए थोड़े कड़े प्रश्न भी मैं करूंगा, अगर आप ऐतराज़ ना करें। चूंकि जब से mandsour 18 बार लगभग लोकसभा चुनाव हो चुके हैं, 3 बार जनसंघ, 8 बार बीजेपी और मात्र 5 बार कांग्रेस पार्टी को मौका मिला है mandsour में। ठीक है, केंद्र में और राज्यों में भले ही कांग्रेस पार्टी को ज़्यादा मौका मिला है, लेकिन क्या हम ये कह सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी के खोदे हुए गड्ढों को भरने का काम हो रहा है, या mandsour की जनता ने जिस तरह से आप पर भरोसा जताया उसका कोई विशेष कारण अगर आप देखते हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा विकास की अभी गुंजाइश हमें दिखाई देती है क्षेत्र में।
देखिए, चीज़ों पर हम पॉइंट टू पॉइंट भी बात कर सकते हैं। हेल्थ सेक्टर पर बात करें तो हमने करोड़ों करोड़ लोगों को भारत में आयुष्मान कार्ड से जोड़ा है, तो मेरा संसदीय क्षेत्र भी अपने मानकों को पूरा करके आगे बढ़ा है। लोग मेडिकल साइड में जाना चाहते थे। आज देश में अगर मैं ये गर्व से कह सकता हूँ कि एकमात्र मेरा संसदीय क्षेत्र है जहाँ देश के सबसे बड़े तीन मेडिकल कॉलेज mandsour, नीमच और रतलाम में, मैं नहीं समझता हूँ कि भारत में कहीं और होंगे जो भारत सरकार के दिए हुए तीन मेडिकल कॉलेज हों, तीनों के साथ नर्सिंग कॉलेज ऐड हुए हैं।
जी।
तो हमने एजुकेशन सेक्टर में ज़बरदस्त विकास किया है। PM rise school, CM rise school, ये क्रमबद्ध विकास की प्रणालियों का विकास हुआ है। तो एजुकेशन सेक्टर में हम आगे हैं, चाहे वो हेल्थ एजुकेशन हो, चाहे वो टेक्निकल एजुकेशन हो, उस पर बच्चे आगे बढ़ रहे हैं। इरिगेशन सबसे बड़ी चीज़ है।
पर कैपिटा इनकम आप नहीं बढ़ाओगे, लोगों को तो इनकम से मतलब है, तो पर कैपिटा इनकम में एग्रीकल्चर का बहुत बड़ा रोल है। और मैं अपने क्षेत्रों में रिसर्च, अब हमारा गुर्जर बड़िया पर रिसर्च गिर गाय का प्रोजेक्ट हमने प्रारंभ किया है, तो पानी तो खेतों में लगभग पहुंचा ही रहे हैं हम। तो ऐसा देश में कोई और संसदीय क्षेत्र नहीं होगा जहां इतना तेज़ी से और नदियों का पानी लोगों के खेतों तक जा रहा है। बड़े-बड़े प्रोजेक्ट हैं, डेढ़ हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार करोड़ तक के प्रोजेक्ट हैं, चार हज़ार करोड़ तक के प्रोजेक्ट हैं। और मैं जहाँ तक महसूस करता हूँ कि भारत में ये अद्भुत है मेरा संसदीय क्षेत्र कि यहाँ पर खेतों तक पानी पहुँचाने का हमने अभूतपूर्व काम किया है। इलेक्ट्रिफिकेशन में हमारा वर्क बहुत स्मार्ट वर्किंग है ताकि हम गांव-गांव तक पहुंचा पा रहे हैं। तो बेसिक चीज़ों को पूरा करने में आप पॉइंट टू पॉइंट बात कर सकते हो, क्योंकि हम, मैं समझता हूँ स्पोर्ट्स पर आप बात करो तो स्पोर्ट्स एक्टिविटी हमारे यहाँ इम्प्रूव हो रही है, लगातार स्पोर्ट एक्टिविटी पर ध्यान है हमारे, भारत सरकार का फंडिंग भी है, स्टेट का फंडिंग भी है, और इसमें गुंजाइश है, उस पर हम फोकस करके बैठे हैं कि बहुत तेज़ी से हम अपने अपने ज़िलों में सैनिक स्कूल हम ले आए हैं।
जी। जी।
देश का पहला सैनिक स्कूल प्राइवेट सेक्टर का हमारे क्षेत्र में है, दूसरा और आने वाला है, तो हम लगातार उस पर काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
हम
एक, एक बहुत, मैं आपको रोक रहा हूँ माफ़ी के साथ, आपने एक बहुत ही गंभीर मुद्दे की बात की, स्पोर्ट्स की आपने बात की, युवाओं के लिए एक बहुत अच्छा स्कोप सांसद जी इसमें खुलता है, लेकिन आपके विरोधी दल और खासकर कांग्रेस पार्टी जो है वो अक्सर ये प्रश्न उठाती है कि कोई खिलाड़ी ओलंपिक में अगर जीत कर आया तो उसका श्रेय बीजेपी बहुत तेजी से लेती है, लेकिन उसके संघर्ष में वहां तक, उस पोडियम तक पहुंचने में बीजेपी कोई सहयोग नहीं करती है। उसके अलावा उनके कई इस तरह के प्रश्न भी होते हैं कि महिला खिलाड़ियों को भारतीय जनता पार्टी प्रोत्साहन नहीं देती, उनके साथ राजनीति करना और खेलों पर राजनीति करना, ये इस तरह के आरोप कांग्रेस बहुत लगाती है।
देखिए साहब, ये तो आप, आप कोई भी चीज़ को पकड़कर नैरेटिव चलाने की कोशिश कर सकते हो और ये उन्हें लगता है कि वो कोई ईमानदाराना बात कह रहे हैं, लेकिन मेरे को एक बात का जवाब दें, स्ट्रक्चर वाइज चेक करो। आप कह रहे हो कि उस खिलाड़ी को आगे पहुंचाने में बीजेपी का कोई रोल नहीं है, तो दौड़ना तो खिलाड़ी को है, सिस्टम का विकास कौन कर रहा है ये महत्वपूर्ण चीज़ है।
हम्म। जी।
मेडल तो खिलाड़ी ही लाएगा क्योंकि साहस तो उसी का है, साहसी तो वही है ना, लेकिन उसको बेसिक नीड उसकी जो थी उसकी पूर्ति करने की लड़ाई में परसेंटेज वाइज हमने अपने बजटी स्ट्रक्चर में हमने बेसिक चीज़ों को पूरा करने में क्या किया। एक डिस्ट्रिक्ट एक स्टेट को एक खेल दिया है। आज देश और दुनिया में अगर खेलों में नाम भारत का बड़ा है तो बिना प्लान के तो नहीं हो पा रहा है।
जी।
दौड़ तो पहले भी रहे थे, लेकिन आज क्यों? और चूंकि महिला पुरुष विभाजन तो इतने सालों तक, सत्तर पचहत्तर सालों तक आपको कभी ख्याल नहीं आया कि बेटियों को कैसे रिस्पांस करवाना है, आपने ऐसे चीज़ें डेवलप नहीं की है। आज जब चीज़ें खड़ी हो रही है और उनको फोकस करके आगे बढ़ाया जा रहा है, तब आप उसमें क्रॉस क्वेश्चंस खड़े करते हैं, आपको राइट से खड़ा करने का। लेकिन आपको यह भी देखना पड़ेगा कि पर पर्सन हमारा एक्सपेंसेस कितना तेज़ी से बढ़ा है, बजटी ढांचे में हमने उन सारी एक्टिविटीज़ को कितना इम्प्रूव करने के लिए कोशिश किया है और देश ने उसको कैसा स्वीकार किया है।
स्वाभाविक। जी। और इस इस बातचीत में मुझे याद आता है कि बहुत ज़्यादा तो मेरा अनुभव नहीं है, लेकिन जितना अनुभव है मैंने इससे पहले कभी नहीं देखा कि टीम जा रही है उससे पहले प्रधानमंत्री खिलाड़ियों से बात कर रहे हैं, टीम आ रही है उसके बाद खिलाड़ी प्रधानमंत्री आवास पर जा रहे हैं।
नहीं, उत्साह के अलावा उत्साह, खेलो इंडिया को आप चेक करिए, क्या खेलो इंडिया के, मैं एक बात बताऊं कि मोदी साहब ने हम सांसदों से कहा तो मैंने लगभग एक लाख से अधिक बच्चों को मैदानों पर लाकर खड़ा किया मेरे संसदीय क्षेत्र में, और एक प्रयास था, हमने उन बच्चों को घर से मैदान तक लाने में एक साहसपूर्वक काम करने का एक प्रयास किया ताकि हर एक व्यक्ति अपना रोल प्ले कर ले।
जी। जी। जी।
अब मेरे क्षेत्र में हॉकी का एस्ट्रोटर्फ ग्राउंड है, क्यों नहीं बना पाई कांग्रेस? इतने सालों तक आप क्या कर रहे थे? अभी एक्टिविटी में सारे पार्टिसिपेट करने वाली चीज़ें बढ़ गई है, इतने सालों तक आपका ध्यान क्यों नहीं था उस पर? हमने अपने ग्राउंडों को उन सारे स्पोर्ट्स एक्टिविटी से जुड़े लोगों को देना शुरू किया है।
जी।
हमने उनकी कमेटियां बनाना शुरू किया है कि आप अगर शतरंज खेलते हैं तो आपका एक कमेटी बना लो, आप इसको स्टेडियम में ले लीजिए, आप अगर बैडमिंटन खेलते हैं तो आप एक कमेटी बना लो, आप ये ग्राउंड ले लीजिए, आप इसको मेंटेन भी करवाइए। तो ये समाज के साथ जोड़ना, जन भागीदारी को लाना खेलों में, ये प्रयास पहले भी हो सकता था, ये पहले क्यों नहीं किया उन्होंने?
जी। जी। सबका साथ सबका विकास है।
और इसलिए श्रेय हम नहीं लेते हैं, धन्यवाद वो सारे खिलाड़ी देते हैं, वो ही बुलाते हैं, बोले भाई साहब सरकार का आपका सबका एक साहसी योगदान था, दौड़ा तो वही है साहब, शील्ड तो उसे मिला है, मेडल तो उसे मिला है, तो हम तो उसी की प्रशंसा करेंगे ना।
जी। जी। स्वाभाविक स्वाभाविक है। आ, कुछ एक राजनीतिक विषयों पर अगर बात करें, मैं कुछ नाम लूंगा। Sudhir Gupta जी उस शख्सियत के बारे में क्या सोचते हैं? आप कम शब्दों में जवाब देना चाहें जवाब दे सकते हैं, अगर आप पास करना चाहें तो आप पास भी कर सकते हैं क्वेश्चन। एक नाम है राहुल गांधी, इनके बारे में क्या कहेंगे आप वर्तमान राजनीति को देखते हुए?
मैं आ, कोई कमेंट्स करूं अच्छा नहीं है, लेकिन मैं अगर व्यक्तिगत सोचूं राजनीति से हटकर तो एक विचलित व्यक्ति है, विचारविहीन व्यक्ति है। यानी कहना चाहिए कि आप कहना क्या चाहते हो, देना क्या चाहते हो, विजन नहीं है, मतलब विजन विहीन व्यक्ति है। भटके हुए व्यक्ति को देश चलाना है, मैं समझता हूं अगर मेरी पार्टी में भी होते तो शायद मैं सॉरी बोल देता।
आ, कुछ राज्यों में चुनाव चल रहे हैं और कुछ में आपके आने वाले साल में चुनाव होने हैं। हरियाणा में चुनाव हैं विधानसभा के और दिल्ली में होने वाले हैं, और दोनों ही जगह एक बहुत चेहरा इन दिनों हम चमकता हुआ देख रहे हैं, बहुत अभी जेल से बेल भी मिल गई है उन्हें, अरविंद केजरीवाल, क्या कहेंगे उनके बारे में?
एक पढ़ा लिखा व्यक्ति अगर आंकड़ों के साथ झूठ बोले और सच्चाई कुछ और हो, देश बहुत तेजी से पहचान लेता है। माँ अपने बेटे को पहचानती है और इसीलिए जनता अपने नेता को पहचानती है। लेकिन भ्रम में आप डालते हो, जाति, व्यवस्था, प्रलोभन, पर लोग अच्छे से समझते हैं, इसलिए आपको पूरी भारत से अस्वीकार कर दिया गया है। अब आप दिल्ली में अपना कौन सा नैरेटिव फिक्स करके वोट लेना चाहते हो, मैं समझता हूँ जनता समझती है और इन्हें नेता के रूप में तो कोई स्वीकार्यता है नहीं। एक एनजीओ के रूप में काम करते हैं, आपने शायद एनजीओ के रूप में अपने कार्यकर्ताओं को भर्ती करके कोई प्रोग्राम ले रखा है। आपके कार्यकर्ता नेता हैं, जनता के मर्म को समझते हैं, ऐसा है नहीं, और इसीलिए एक अस्वीकार्य नेता हैं जो अपने आप को दिल्ली में स्वीकार कराने की कवायद करते रहते हैं, रॉन्ग नैरेटिव फिक्स करके झूठी बातें बताकर।
भाई साहब, अभी हम देख रहे हैं कि विधानसभा चुनाव चल रहे हैं कुछ राज्यों में, उसमें जम्मू कश्मीर एक ऐसा राज्य है जिसके लिए जनसंघ ने बहुत संघर्ष किया। आपके पिताजी इस जनसंघ में काफ़ी एक्टिव रहे। एक निशान, एक प्रधान, एक संविधान की जो अवधारणा है, लंबे समय तक जनसंघ ने उसके लिए काम किया और उसे बीजेपी ने धरातल पर उतार के दिखाया। विधानसभा चुनाव जम्मू कश्मीर में हो रहे हैं, आप कैसे, आपका क्या एक्सपीरियंस है इस बारे में, कैसे देखते हैं आप, बीजेपी आ रही है?
मेरे वहाँ पर कई लोग परिचित हैं, उसमें मुस्लिम भाई भी हैं। वोट एक अलग रीजन हो सकता होगा, लेकिन वो बहुत प्रसन्न है। पर कैपिटा इनकम बड़ा है, कंट्री का ही बड़ा है, तो कश्मीर अलग छटा पड़ा था, लेकिन आज वो मुख्य धारा में है। वहाँ की जातियाँ विशेष करके जिस तरीके से इन्होंने ऐसी जातियों को पीछे डाला था, वो सब आज उत्साहित हैं। अब मैं समझता हूँ कि वोटों के रूप में वो क्या निर्णय लेते हैं, वो उनका निर्णय हो सकता है, कोई राजनीतिक प्रेरित निर्णय हो सकता है, लेकिन बीजेपी का मनों पर राज है और इसीलिए मुझे लगता है कि बीजेपी वहाँ सरकार बनाएगी।
जी। हरियाणा में आप 10 साल शासन में थे, एंटी इनकम्बेंसी जैसी कोई चीज़?
नहीं, आप बार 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 जाति को लेकर आते हो। बीजेपी के साथ एक दिक्कत है कि बीजेपी विकास की बात करती है, बीजेपी के साथ दिक्कत है कि बीजेपी राष्ट्रवाद की बात करती है और वो धर्म डालते हैं कांग्रेस के लोग। बीजेपी को भटकाने के लिए जातिवाद लाया जाता है, लेकिन अगर सही मायने में डिबेट है तो आओ विकास की बात करें, और अगर विकास की बात होती तो हरियाणा का सिरमौर तो बीजेपी ही रहेगा, क्योंकि हरियाणा एक विकसित प्रदेश के रूप में बीजेपी ने उसे पीछे नहीं जाने दिया, उसे आगे ही बढ़ाया है। जिस तरीके से मोदी जी ने तेरह लाख नब्बे हज़ार करोड़ के रेवेन्यू वाली कंट्री को उठाकर अड़तालीस लाख पचास हज़ार के बजट पर पहुंचा दिया, ये विश्व के ज्ञात इतिहास में संभव नहीं है। ऐसा ही विकास पूरे भारत में हुआ है। लोग विकास के लिए बीजेपी को याद करेंगे, विनाश के लिए कांग्रेस उनका एक एग्जाम्पल है ही।
जी।
जानते हुए भी जातिगत चेहरों को कभी चॉइस करने का चक्कर चलाकर ये वोट ले सकते होंगे थोड़े बहुत, लेकिन बीजेपी लोगों के मनों में ही बनी रहेगी।
आने वाले साल में दिल्ली में विधानसभा चुनाव है,
जनता तो पसंद नहीं कर रही है, कैलकुलेशन बड़ा स्पष्ट है और अरविंद केजरीवाल ये शायद इस पार्टी का आखिरी ऐसा प्रथम और आखिरी ऐसा योद्धा है जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई में त्याग तपस्या की बात कहने वाले ऐसे सच्चे सेवकों के साथ धोखा कर कर सत्ता में बैठे हैं।
जी।
फल तो मिलेगा। खुशबू छुप नहीं सकती है बनावट के उसूलों से, खुशबू आ नहीं सकती है बनावट के उसूलों से, और इसीलिए ये बनावटी चेहरा है, लोग पहचानते हैं
जी। सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से और खुशबू आ नहीं सकती कभी कागज के फूलों से।
फूलों से।
आशय समझना है सांसद जी का जो कहना चाहते हैं, क्योंकि यही राजनीति का मर्म है। जो सेवा भाव से आए हैं या जो सत्ता में बैठने के लिए आए हैं उसका जनता निर्णय करेगी। लेकिन एक और, चूंकि समय कम है तो इसलिए सांसद जी, ये विषय सनातन धर्म का और कुछ एक विषय ऐसे हैं जो इन दिनों हम बहुत देख रहे हैं। हमने शिमला में देखा और हमने मंडी में देखा, मध्य प्रदेश के जबलपुर में भी एक जगह ऐसी घटना सामने आई। और जो लोग इस बारे में बात करते हैं वो कहते हैं काशी, मथुरा और इस तरह की जगहों पर अवैध रूप से मस्जिद बनाई गई हैं। ये अभी हम एक के के मोहम्मद हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं, और उनका ये कहना है कि मुस्लिम बड़ा दिल दिखाएं और जो मथुरा और काशी में जगह हैं उसे छोड़ दें। इस तरह के विषयों पर निर्णय लेना कठिन होता है, बात करना कठिन होता है।
नहीं, देखिए एक बात है कि सनातन जो है वो जीवन पद्धति है। आस्था अलग विषय हो सकते होंगे, लेकिन सनातन लाइफ स्टाइल है और कोई जीवन पद्धतियों से छेड़छाड़ करे ये दुनिया में कोई स्वीकार नहीं करता है। क्योंकि धर्म प्रचार करना ये कभी सनातनियों के मन के भाव नहीं रहे, वो तो जीवन सुधारने की बात करते हैं। और धर्म प्रचार के लिए कई धर्म वैश्विक स्तर से आगे बढ़े और उन्होंने दूसरों को मिटाना और स्वयं खड़े होना, ये पद्धति जब तक नहीं छोड़ी जाएगी ये संघर्ष बने रहते हैं। मेरा अपना सोचना है कि सनातनी बहु ईश्वरवादी हैं, उनके पास बहुत सारे गॉड हैं और सारे गॉड रिसर्च आधारित हैं। किसी ने आयुर्वेद पर काम किया है तो किसी ने अपने अपने विषयों को आधार बनाकर उन लोगों ने काम किया और देवों के स्टेज पर वो आए हैं। मेरा अपना मानना है कि अगर कोई व्यक्ति या कोई धर्म या कोई संस्था ये चाहे कि मेरी ही चले, वो इस दुनिया में स्वीकार नहीं होगी। और इसीलिए सनातन जीवन पद्धति की ये लड़ाई है। मैं तो सभी धर्म के लोगों से यही कहूँगा कि अपने अपने निशान जबरिया लगाने की कोशिश मत करो। आप जहाँ हो आप वहाँ बैठे रहो। आपके धर्म के जो निशान हैं वो आप अपने स्थानों तक सीमित रखो और लोगों के निशानों को हटाकर खुद के निशान लगाने की कवायद बेमानी है और ये दुनिया में बर्दाश्त नहीं होती है।
सांसद जी, अब आखिरी पड़ाव में हमारी बातचीत पहुंच चुकी है। धार्मिक पर्यटन से हमने कार्यक्रम की शुरुआत की थी और धार्मिक पर्यटन से ही मैं इसका समापन करना चाहूँगा। अभी मैं एक कुछ जब आपसे बातचीत करनी थी तो मैं mandsour की कुछ घटनाओं को भी देख रहा था सरसरी तौर पर, तो मुझे एक बहुत ही महत्वपूर्ण और बड़ी दिलचस्प एक मुझे खबर पढ़ने को मिली कि जेवियर नाम के एक शख्स हैं, स्पेन से आए हैं, mandsour में सनातन धर्म पर वो रिसर्च कर रहे हैं। mandsour में पशुपतिनाथ महादेव है और इस तरह के लोग अगर विदेशों से mandsour में आते हैं तो सनातन धर्म को लेकर क्या mandsour की अलग पहचान बनते हुए देख रहे हैं?
नहीं, देखिए, mandsour का पहचान है, क्योंकि जो चाइना ने डरकर हुणों से ग्रेट वाल बनाया था, उन हुणों का पराजय स्थली mandsour है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने उसको प्रिजर्व किया है। विश्व के ज्ञात इतिहास में सबसे पहला हड़प्पाकालीन व्यवस्था में जिन ईश्वर का नाम लोगों की जिह्वा पर आया वो थे पशुपति। नेपाल में उनका एक प्रतिमा स्थापित है, श्रद्धा का हमारा केंद्र है। तो दुनिया के ज्ञात इतिहास में दूसरा स्थान mandsour है, दशपुर है। ये दो ही स्थान है जहाँ पशुपतिनाथ की प्रतिमाएं स्थापित है और लोग इनकी पूजा अर्चना करते हैं। विश्व का सबसे पहला विज्ञापन जो महिला रेशम के कपड़े से बनी, रेशम के धागे से बनी साड़ी पहने हुए स्टोन पर लिखा हुआ विज्ञापन विश्व का सबसे पहला mandsour है। तो mandsour कालिदास से लेकर ऐसे कई चीज़ों का पुराना स्थान रहा है और रॉक पेंटिंग से लेकर रॉक कटिंग तक हमारी धमनार की गुफाएं धर्मराजेश्वर की एलोरा के बाद दूसरी है। तो सनातनियों का मुख्य स्थान mandsour है और ये ज्ञात इतिहास में भी है। mandsour की प्रतिमाएं दिल्ली से लेकर भोपाल से लेकर मुंबई, अमेरिका तक के और म्यूजियमों में रखी हुई है, इसलिए बहुत बड़ा स्थान है। हमारी उमा महेश की प्रतिमा वाशिंगटन गई थी, हमारे नंदी फ्रांस गए थे तीन करोड़ का इंश्योरेंस करा के। तो अगर कोई विदेश से आता है तो अभूतपूर्व संभावनाएं हैं मनुष्य के प्रारंभिक जीवन की खोजों से लेकर चार लाख साल पहले की रॉक पेंटिंग है, तो वो आएंगे तो उन्हें बहुत मिलेगा, बहुत।
सनातन एक ऐसी परंपरा जो जीवन जीने की कला सिखाती है और उसी कला का एक उदाहरण जिनसे हम बात कर रहे थे, जो जिन्होंने बाल्यकाल से ही न सिर्फ सामाजिक ताने बाने को समझा, विरासत में उसको स्वीकार किया, बल्कि उसे अब वो लोगों में बांट भी रहे हैं और तीन बार से सांसद अब लोगों के बीच जब जाते हैं तो वो लोगों की समस्याओं को न सिर्फ सुनते हैं उसको, बल्कि धरातल पर उतारने का, उसको हल करने का भी प्रयास करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए सुधीर जी। अब, अब ये हमारा सांसद को जानो कार्यक्रम था और हम उम्मीद करते हैं कि ये हमारी बातचीत आगे भी एक और पड़ाव पर आएगी, जब हालांकि आज सांसद महोदय को जाना है, थोड़ी जल्दी भी है, कुछ कार्यक्रम डिले हुआ तकनीकी परेशानियों की वजह से, लेकिन बातचीत बहुत अच्छे और सुखद माहौल में हुई।
नमस्कार,
बहुत बहुत स्वागत, धन्यवाद।
धन्यवाद।